Hello friends, आज हम बनाएंगे जामुन शॉट यानी कि जामुन का ड्रिंक। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार लगता है और इसे हर कोई पसंद करेगा, एक बार इसे पिएगा तो। चलिए देर किस बात की, हम इसे बनाते हैं। तो मैं हूँ रीना बिरादार और आप देख रहे हो GHAR KA KHANA, और घर के खाने में मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो जामुन शॉट को बनाने के लिए, इस ड्रिंक को बनाने के लिए हमें लगेंगे कुछ जामुन। अभी तो इसका सीज़न है, ढेर सारे मार्केट में ये इजी अवेलेबल है, तो आप इसे बना के एंजॉय कर सकते हो। तो इसके ऊपर का पूरी तरह से पार्ट हमें निकाल लेना है और अंदर, अंदर की जो गुठली होती है उसे फेंक देना है। तो यही पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसे नाइफ़ की मदद से आप निकाल सकते हो, चाहे तो आप इस तरह से भी निकाल सकते हो। मैं एक आपको निकाल के दिखा दूँ। बहुत ईजी तरीका है इसे निकालने का, बिना नाइफ़ के भी। एक जामुन इस तरह से आप उठा लें, इसे थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर दें, इसकी जो गुठली है अपने आप बाहर निकल आएगी। तो गुठली को फेंक दें और इसके ऊपर का पार्ट ले लें। बस यहाँ पे मैंने कुछ जामुन्स को इस तरह से निकाल लिया है। अब इसे डाल देते हैं मिक्सर के एक जार में। तो छोटा वाला जार मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। ये चार लोगों के लिए इतने जामुन आराम से बस हो जाएंगे। तो इसमें अब कुछ मसाले डाल देते हैं। सबसे पहले इसमें जाएगा सादा नमक। तो एक टीस्पून इसमें डाल दे सादा नमक। इसके बाद में इसमें डाल दे आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर। अब इसमें डाल देते हैं काला नमक एक टीस्पून। अब हमें इसमें डाल देना है चीनी पाउडर। अगर आप चाहे तो सादी चीनी भी डाल सकते हो, बिना पीसे भी, कोई बात नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें वैसे भी देखा जाए तो इसे पीसना ही है, लेकिन मैंने यहाँ पे चीनी पाउडर का यूज़ किया है। तो ये जो मैं स्पून यूज़ कर रही हूँ, एक, एक टेबल स्पून जितना तो नहीं है, लेकिन थोड़ा सा छोटा है। मैं आपको दिखा दूँ ये कैसा है। तो यहाँ पे चार से पाँच चम्मच मैंने इसमें चीनी डाल दी है। तो आप अपने टेस्ट के अनुसार चीनी का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे साधारण से ढाई चम्मच से तीन चम्मच मैंने चीनी पाउडर डाल दी है। अब इसे हमें ले पीस लेना है। तो थोड़ा सा हल्का सा हमें पहले पीसेंगे, बाद में इसमें डाल देते हैं पुदीना और नींबू। तो थोड़ा सा पुदीना डाल दिया है और आधा नींबू मैंने इसमें निचोड़ दिया है। अब फिर से हमें इसे अच्छे से पीस लेना है। तो यहाँ पे इसकी ये जो पेस्ट है हमारे बनके रेडी है। अब चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो इसे बनाने के लिए हम दो ग्लास ले लेते हैं। एक बड़ा वाला ग्लास लेंगे और एक छोटा वाला। छोटे वाले ग्लास में हम डाल देते हैं जामुन की पेस्ट, जितनी एक ग्लास के लिए, एक ग्लास बनाने के लिए जितना हमें लगेगा उतना हम डाल देते हैं। मैंने चार चम्मच इसमें डाल दिया है। अब इसे रख देते हैं साइड में और बड़े वाले ग्लास में डाल देते हैं सोडा।
आप सोडे के जगह पानी का भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके घर में बच्चे हैं और बच्चों को आपको पिलाना है तो इसके जगह पे आप पानी भी यूज़ कर सकते हो, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मैं यहाँ पे बड़ों के लिए बना रही हूँ, इसलिए सोडे का यूज़ किया है। अब यहाँ पे सोडा मैंने ग्लास भर के डाल दिया है, इसमें डाल देते हैं इस छोटे ग्लास को। तो ये आप देख सकते हो बहुत अच्छे से मिक्स होने लगा है। तो शॉर्ट जब बनता है ना तो सोडा थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा ले, नहीं तो ये ज़्यादा फ्लफ़ी नहीं बनेगा। इसको थोड़ा सा हिला दे तो ये अपने आप ऊपर तक चला आएगा। तो आप देख सकते हो ये कितना अच्छा बन के रेडी है। पीने में इतना टेस्टी लगता है ना कि एक बार आपने इसे ट्राई किया तो यकीन मानिएगा आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी comment box में ज़रूर Comment kijiega. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो Like, Comment और Share करना ना भूलिएगा। ऐसे ही अलग-अलग रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा।